चौधरी दल सिंह के तीन यार कुंदन कुमार भल्ला भल्ला सुनार और चंदू चमार।
कुंदन कुम्हार, भल्ला सुनार, चंदू चमार। अच्छा अच्छा, जो परिवार लगातार राजनीति से जुड़े रहे हैं, चाहे मैं चौटाला परिवार की बात करूं या चाहे मैं ढुल परिवार की भी बात करूं, अब उनमें हम देखते हैं कि राजनीतिक विरासत बनाए रखना एक बोझ या एक जिम्मेदारी की तरह हो गया है। कैसा आप मानते हैं आप?
नहीं, इसको बोझ नहीं कह सकते कि जनता पार्टी जब से सत्ता में आई है तो आप ये समझिए गाय गंगा गीता गायत्री पे ही तो राजनीति कर रही है।
हम्म। हम्म।
ये तो इस देश में पहले से थी, सदियों से चली आ रही है, सदियों हमारे पुरखों से पहले चली आ रही है।
हम्म। हम्म। नमस्कार, राम राम। हरियाणा तक देख रहे हैं आप और मेरा नाम है sonia satyaneeta। आदमपुर में एक और उपचुनाव है, तो वहीं दूसरी ओर हम बात कर रहे हैं हरियाणा की राजनीति की। राजनीति में कितना बदलाव आया है जब से हरियाणा बना है और आज की राजनीति किस तरह की है। अब रसूख जुड़े हैं, परिवारवाद उसमें जुड़ा है और भी तमाम तरह की बातें हैं। अब उपचुनाव पर भी हम बात करेंगे, साथ ही बात करेंगे हम हरियाणा की राजनीति पर भी। चौधरी परमिंदर ढुल इस वक्त मेरे साथ हैं, इस तमाम मसले पर उनसे ही हम चर्चा करेंगे।
नमस्कार।
आ, सर, आ, पहले की राजनीति और अब की राजनीति, चूंकि आपने राजनीति का एक बहुत लंबा दौर देखा है, कितना अंतर आप मानते हैं?
नहीं, पहले की राजनीति और आज की राजनीति में एक तो जो फ़र्क आया है वो मेटीरियलिज्म का आया है।
हम्म।
अब ज़्यादा ये मेटीरियलिज्म हावी है और कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स ज़्यादा हो गई और मुद्दा विहीन कोशिश की जाती है सत्ताधारी दल के द्वारा चुनाव को करने की, उसको मुद्दों से विमुख करके एक अलग तरीके से पेश किए जाने की ज़रूरत रहती है।
हम्म। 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 हम्म।
पहले ऐसा नहीं था, पहले जनता के मुद्दे जुड़े लेकर के विश्वास था जनता को भी और नेताओं को भी आपस में।
हम्म।
कहीं न कहीं वो धीरे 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 विश्वास कम होता गया। उसी का नतीजा है कि आज की राजनीति एक ऐसे मोड़ पर आ खड़ी हुई कि आज की राजनीति में सबसे बड़ी बात यह एक साधारण सा कार्यकर्ता के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है ऊपर तक पहुंचना।
हम्म। हम्म।
पहले ऐसा नहीं था,
पहले ऐसा नहीं था। हम्म।
ये बुनियादी फ़र्क है।
ये बुनियादी फर्क आया है। अच्छा, कास्टिज्म पहले से ज़्यादा हुआ है या पहले होता ही नहीं था?
पहले तो था ही नहीं, पहले तो था ही नहीं कास्टिज्म, और पहले तो कोई ऐसी बात ही नहीं थी।
हम्म। हम्म।
अब मेरे पिताजी जब चुनाव लड़ते रहे सन उन्नीस सौ बावन से सतहत्तर तक बने, और हम तो बहुत छोटे छोटे बच्चे थे, पाँचवीं चौथी में पढ़ा करते तो नारे लगते थे कि दल सिंह के तीन यार, कुंदन कुम्हार, भल्ला सुनार और चंदू चमार, ये नारे लगते थे।
हम्म। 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 हम्म।
आज वो संभावना नहीं है।
हम्म। हम्म, एक बार और ये नारा सर, चौधरी दल सिंह के तीन यार,
चौधरी दल सिंह के तीन यार, कुंदन कुमार, भल्ला भल्ला सुनार और चंदू चमार, ये नारे लगते रहे।
कुंदन कुम्हार, भल्ला सुनार, चंदू चमार। अच्छा। हम्म।
तो इसका मतलब कास्टिज्म था ही नहीं।
नारे लगते थे। हम्म।
ये धीरे धीरे बाद में नेताओं के स्वार्थपने की वजह से एक राजनीति को इस मोड़ पे दे दिया। पहले तो समाज एक था, छत्तीस बिरादरी मिलके चुनाव लड़ती थी, मिलके ही भाईचारे के चुनाव लड़ता थी, बिगाड़ा गया माहौल।
हम्म। हम्म। हम्म।
और धीरे धीरे अब ऐसा प्रयास भी हो रहा है कि इसको ख़त्म करके मुद्दे के से जोड़ी जाए राजनीति, ताकि जनता को उसका राजनीति का उचित लाभ मिल सके।
हम्म। हम्म।
मुद्दे तो वहीं के वहीं रह जाते हैं और जनता को जो तकलीफ दूर करने के लिए जो उनकी आवाज़ चाहिए वो कहीं ना कहीं गौण हो जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बीच में एक बहुत बड़ी दिक्कत आ रही है।
हम्म। हम्म।
पहले ऐसा नहीं था, पहले जनता के मुद्दे हावी रहते थे, अब व्यक्तिवाद और व्यक्तिगत स्वार्थ ज़्यादा हावी है।
हम्म। हम्म। अच्छा, जो परिवार लगातार राजनीति से जुड़े रहे हैं, चाहे मैं चौटाला परिवार की बात करूं या चाहे मैं ढुल परिवार की भी बात करूं, अब उनमें हम देखते हैं कि राजनीतिक विरासत बनाए रखना एक बोझ या एक जिम्मेदारी की तरह हो गया है। कैसा आप मानते हैं आप?
नहीं, इसको बोझ नहीं कह सकते कि जिम्मेदारी भी निर्वहन कर रहे हैं और लोगों के द्वारा ये जिम्मेदारी डाली गई थी।
हम्म।
मेरे पिताजी को उन्नीस सौ इक्यानवे में डेथ हुई थी, मैं राजनीति में नहीं आना चाहता था, वकालत भी कर रहा था मैं, सब चीज़ थी, मैं कभी राजनीति नहीं आना चाहता, मैं खेती भी करता था, मेरा पोल्ट्री फार्म था, हैचरी थी, लेकिन मेरे को लोगों ने मेरे पिताजी की डेथ के बाद धकेला कि आपको उनकी विरासत संभाल के आगे बढ़ना पड़ेगा।
हम्म। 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 हम्म, इक्यानवे के बाद आप राजनीति में आए।
इक्यानवे के बाद मैं संघर्ष शुरू किया।
हम्म, उससे पहले सर?
उससे पहले मैं राजनीति में नहीं था, मैं अपना वकालत करता था जींद में।
हम्म, हम्म। और फिर इक्यानवे के बाद राजनीतिक दौर आपका शुरू हुआ, वो अनुभव भी जरा बताएं सर।
इक्यानवे के अंदर राजनीतिक दौर शुरू हुआ, उस समय भी मेटेरियलिज्म हावी नहीं था और जनता से जुड़े मुद्दे हावी रहते थे।
हम्म।
धीरे धीरे अब बदल गया मामला।
हम्म। अब ये चौधरी देवीलाल की अगर हम बात करें अब, और अब जो जिस तरह से राजनीति चल रही है, तो हमने देखा कि देखो खेती किसानी से मसले शुरू होते थे हमारे, और किसानों के हित से ही हम देखते थे कि उन मसलों पर विचार होते थे, उन देखते थे कितना विकास हुआ है, कितना विकास नहीं हुआ है।
बिल्कुल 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 मैं बिल्कुल बिल्कुल नहीं, हिंदुस्तान में जो बड़े नेता हुए हैं, चौधरी देवीलाल हुए हैं, सर छोटू राम हुए हैं, चौधरी चरण सिंह हुए हैं, मेरे पिताजी हुए हैं, और भी बहुत असंख्य है जो यहाँ दुनिया छोड़ के जा चुके हैं।
हम्म। हम्म।
उनका उनका केवल उद्देश्य था कि जनता को, गरीब आदमी को किस प्रकार से हम अपनी सत्ता का लाभ दे सकते हैं, वो उनकी रुचि होती थी।
हम्म। हम्म।
आज कहीं ना कहीं वो रुचि गायब दिखती है।
हम्म। अब सर इनके बाद जैसे हमने देखा कि फिर वक्त बदला, इनेलो के बाद हमने भी देखा कि कई पार्टियां और बदली, आपने भी बदली, तो ये हम किस तरह से देखते हैं? आम लोगों के मन में ये आता है कि अब परिवार का जो राजनीतिक विरसा है उसको बचाने की कोशिश की जा रही है या की जाती रही है, क्या ये सच है?
नहीं जी जी, जी कई बार कई बार परिस्थिति ऐसी होती है कि जो कार्यकर्ता है, कार्यकर्ता के मूड से, कार्यकर्ता के दबाव से, कार्यकर्ता के सहयोग से, उनसे उन क्योंकि कार्यकर्ता की रीढ़ की हड्डी है, तो उनका दबाव भी काम करता है, उनके दबाव से भी पार्टियां छोड़नी पड़ती हैं, नहीं जाना भी पड़ता है, ताकि हम कुछ उस उद्देश्य को लेके चले कि जो उद्देश्य हमारे पुरखों के द्वारा छूट गए, उनको कहीं ना कहीं अपने कर्तव्यों से हम पूरा करने में कामयाब हो सके।
हम्म। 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 हम्म।
अब जो फ़िलहाल हम देख रहे हैं कि बीजेपी राज में हमने देखा, हमने हरियाणा में कभी जय श्री राम के नारे या हिंदुत्व या फिर भगवान इस तरह के मसले कभी देखे नहीं थे।
भारतीय जनता पार्टी जब से सत्ता में आई है तो आप ये समझिए गाय गंगा गीता गायत्री पे ही तो राजनीति कर रही है।
हम्म।
ये तो इस देश में पहले से थी, सदियों से चली आ रही है, सदियों हमारे पुरखों से पहले चली आ रही है।
हम्म। हम्म।
अब इसको मुद्दा बना करके जो ज़रूरतमंद मुद्दे हैं उनसे ध्यान भटकाने का एक ये एक बीजेपी के द्वारा कुकृत्य किया गया, जिसका नतीजा आ रहा है आज।
हम्म।
आज आप देखिए कि जनता की तकलीफ की कोई बात नहीं करता, लेकिन आज राम मंदिर की भी बात हो रही है, काशी विश्वनाथ की बात हो रही है, मथुरा की भी बात हो रही है, अयोध्या जी की भी बात हो रही है। ये पूजनीय थे हमारे, एक आदर्श थे। उन आदर्शों पर चल करके अगर बीजेपी कुछ कहती कि इनके आदर्शों पर चल के हम राज कर रहे हैं, तब तो ठीक। इस देश में मंदिर निर्माण होना चाहिए, इसे नहीं दूर करते, मंदिर निर्माण होना चाहिए, हमारे पूज्य रहे हैं, भगवान मानते हैं। लेकिन क्या जो आज की भगवान है जनता, क्या वो बड़ी नहीं है? अब पीछे किसान आंदोलन चला, अन्नदाता देवो भव, हमेशा ये कहा जाता है कि अन्नदाता ही भगवान का रूप है। किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के राज में हिंदुस्तान के इतिहास का सबसे बड़ा किसान आंदोलन हुआ। अन्नदाता अन्नदाता को कभी खालिस्तानी कहा गया, कभी आवारा कहा गया, कभी नक्सली कहा गया, किस किस्म से। और वो जब जनता का दबाव पड़ा तो उन कानूनों को वापस भी लिया गया। ये, ये जो चीज़ है ये नहीं होनी चाहिए। और आज सही मायने में अगर सरकार भला करना चाहती है तो सबसे पहले युवाओं को रोजगार देना होगा। आज हिंदुस्तान की हालत बहुत ख़राब है, डेवलपमेंट हो नहीं रही। डेवलपमेंट होगी तभी तो रोजगार आएगा, डेवलपमेंट हो नहीं रही। अकेले राम मंदिर बनने से, काशी विश्वनाथ जी का सुधार करने से, उज्जैन महाकालेश्वर सुधार करने रोजगार तो नहीं आ रहा। रोजगार आएगा, डेवलपमेंट होगी, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, और इंडस्ट्रियलाइजेशन होने के बाद ही जब जनता के अंदर जब भी तो रोजगार आएगा। आज का किस हालत क्या है, हरियाणा कृषि प्रधान देश है और किसान की जो हालत है सदियों से बिल्कुल बेकार है। एमएसपी की मांग इन्होंने इनकी नहीं मानी जा रही, और एमएसपी की घोषणा भी की जाती है तो एमएसपी भी खरीद नहीं होती। अब देखिए आप, भारतीय जनता पार्टी ने अभी एमएसपी बढ़ाई है, जो महंगाई दर है, जो आरबीआई की महंगाई दर है रिजर्व बैंक की, उसके हिसाब से ही महंगाई दर ये एमएसपी नहीं बढ़ाई गई। जबकि कांग्रेस के शासन 10 साल शासन में दो सौ इक्यावन परसेंट के लगभग उन 10 सालों में एमएसपी बढ़ी थी, इनकी टोटल मिला के इकतालीस परसेंट बढ़ी है। तो किस प्रकार से आप आज किसान को, गरीब आदमी को उसका एक वाजिब हक जो आप नहीं दे पा रहे वो किस प्रकार देंगे? ये एक समस्या है, इसकी तरफ ध्यान नहीं दे दिया जा रहा, कानून व्यवस्था की तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा। सबसे हरियाणा के अंदर एक जो दिक्कत आ रही है कि शिक्षा व्यवस्था को ऐसी बनाने का काम किया जा रहा है कि जिससे गरीब आदमी शिक्षित ना हो सके।
हम्म। मैंने एक बयान सुना था, शिक्षा मंत्री जो हैं वो कह रहे थे कि मैकाले का जो पद्धति थी हमने उसको चेंज किया है।
मैं मैकाले की पद्धति, मैं तो इस बात में जाना नहीं चाहता। मैं ये कह रहा हूँ कि शिक्षा का इस प्रकार से व्यवसायीकरण किया जा रहा है ताकि बड़े से बड़े गरीब आदमी का जो परिवार का बच्चा अब पैसे के अभाव में शिक्षित ना हो सके, ताकि उसको मजदूर बनाने का काम कराया जाए। सरकारी स्कूल बंद करने जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, धीरे धीरे किए जा रहे हैं। और हरियाणा के अंदर तो एक नीति लागू कर दी कि आप प्राइवेट में पढ़ोगे तो सरकार गरीब आदमी को 1200 या लगभग 1200 रुपये महीना देगी स्कूल को। अगर आप इनके मॉडर्न संस्कृति स्कूल में पढ़ोगे तो ढाई सौ रुपये उसको देना पड़ेगा। कहाँ का न्याय है? शिक्षा फ्री बचपन से बहुत से देश हैं, आप फिनलैंड उदाहरण लीजिए। फिनलैंड ऐसा देश है जहाँ पर पहली क्लास से लेकर के चाहे आप कहीं तक चले जाओ, सारी सरकार के द्वारा शिक्षा दी जाती है, रहन सहन का खर्च सरकार के द्वारा उठाता है। हमारे देश में क्यों नहीं उठाया जा रहा? और हरियाणा में तो पर कैपिटा इनकम जो आज ये क्लेम करते हैं कि देश में सबसे ज़्यादा है, तो क्यों नहीं उस पर खर्च किया जा रहा? क्यों नहीं स्वास्थ्य पर खर्च किया जा रहा? आज ही आज पेपर में पढ़ रहा था कि किस प्रकार से अगर पूरे देश का आयुष्मान भारत का अगर रिकॉर्ड देखें तो तमिलनाडु दक्षिण राज्य इसमें टॉप में है, हम पीछे क्यों हैं? हमारे यहाँ लगभग साठ लाख के करीब ही आयुष्मान कार्ड बने हैं, उसमें से भी लगभग बीस लाख को ही लाभ मिला है। क्यों नहीं आयुष्मान का लाभ सबको मिलता? क्यों नहीं अस्पतालों की संख्या बढ़ाई जाती? क्यों नहीं डॉक्टरों की संख्या बढ़ाई जा रही? क्या कारण है? पीएचसी खाली पड़ी है, हॉस्पिटल खाली पड़े हैं। खुद मेरे इलाके के अंदर 211 लगभग 211 सैंक्शन पोस्ट है, अठहत्तर हैं डॉक्टर। कहाँ से आप शिक्षा दे रहे हैं? स्वास्थ्य नहीं दे रहे। इस प्रकार से समाज के अंदर जो बुनियाद की जरूरत है, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजी रोटी, मकान, ये बुनियादी चीज़ है और इनकी तरफ किसी सरकार का ध्यान नहीं है। ढिंढोरा पीटने, बीजेपी लगातार इस आठ साल से ढिंढोरा पीट रही है, लेकिन कर कुछ नहीं रही, सिर्फ ये हवाबाजी है, हवाबाजी में चल रहा है आज हमारा समाज। यही तो कारण है कि आज यही हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी जब मनमोहन सिंह के समय में डॉलर का रेट एकदम रुपए का रेट गिरा तो कहते हैं कि जब रुपया गिरता है तो देश का प्रधानमंत्री साख गिरती है। अरे उस टाइम तो पचपन था, आज चौरासी को छू रहा है, तो आज आपकी साख बढ़ रही है। अब ये कह रहे हैं कि हिंदुस्तानी साख बढ़ रही है, रुपया गिर रहा है तो हमारा रुपया मजबूत हो रहा है। किस प्रकार से संतुष्ट कर रहे हैं, मेरी समझ में नहीं आ रही। भयावह आंकड़े हैं इस देश के। आज देश की अर्थव्यवस्था इस मोड़ पर आ खड़ी हुई है कि आज देश की अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए भगवान को ही प्रकट हो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, नहीं सौदा साफ हो चुका है। सोनिया जी, सबसे दिक्कत क्या हुई कि जब महात्मा गांधी जी ने देश आज़ादी के बाद इस देश के अंदर ग्रामीण अर्थव्यवस्था से जुड़ी व्यवस्था करानी चाहिए थी, ग्राम स्वराज्य वाली, वो लागू नहीं हो पाई। नेहरू जी की सोच थी ग्रामीण व्यवस्था के साथ साथ इंडस्ट्रियलाइजेशन भी आना चाहिए, वो उनकी सोच भी उचित थी, ये भी उचित थी। चौधरी चरण सिंह ने कहा था कि जो चीज़ गांव के अंदर बन सकती है वो बड़े कारखाने में नहीं बननी चाहिए, लेकिन उसको फॉलो नहीं किया गया। अगर वो ग्राम स्वराज्य की आर्थिक स्थिति, जो हमारी अर्थव्यवस्था जिसकी नींव डाली गई थी, अगर वो अर्थव्यवस्था इंडस्ट्रियलाइजेशन की ना होकर के ग्राम स्वराज्य की तरफ होती तो इस देश की तकदीर ही बदली होती।
आज भी समय नहीं बिगड़ा है, आज भी व्यवस्था इकोनॉमिक पॉलिसी इस प्रकार की बनानी पड़ेगी ताकि जो तिरासी परसेंट जो लोग गांव में रह रहे हैं और जो मध्यम वर्ग से भी निम्न वर्ग में आते जा रहे हैं उनको संभालेंगे जब भी तो देश बचेगा, तो चंद आदमी बचेगा। अब आरएसएस के जो उप प्रमुख हैं हंस बोले जी, उन्होंने क्या कहा, उनके उन्होंने क्या कहा कि इस देश की जो पूंजी है, जो ज़्यादातर पूंजी है वो केवल बीस परसेंट के पास सीमित होगी, आगे पूंजी नहीं रही, तो किस प्रकार से काम करेंगे। पीछे एक सर्वे आया था कोरोना के समय में कि इस देश के एक परसेंट आदमी के पास इस देश की नब्बे परसेंट पूंजी है, तो कैसे बात बनेगी जब आपके पास परचेजिंग पावर ही नहीं है। तो अर्थव्यवस्था, मार्केट अर्थव्यवस्था डूबेगी, मार्केट अर्थव्यवस्था डूबेगी तो सारी चीज़ डूबेगी। आप किसान का उदाहरण लीजिए, किसान के घर में फसल पैदा होगी, चाहे वो नरमा है, चाहे वो धान है, चाहे गेहूँ, वो जाएगी मंडी में, मंडी के अंदर जाके पैसा सर्कुलेट होगा, वो पैसा सर्कुलेट होकर के जब मार्केट में आएगा जब भी तो मार्केट उठेगी। आज किसान की हालत ये, पैसा सर्कुलेट करने के लिए उसका पैसा ही नहीं बचता, वो कर्जा ही नहीं उतार पा रहा। ये सच्चाई है कि किसान अपना कर्जा नहीं उतार पा रहा, पिछला कर्जा नहीं उतार पा रहा, नई फसल आ रही है, आगे कर्जा लेना पड़ता है, नीतियाँ इस प्रकार की बना रखी हैं। और इन्होंने इन्होंने तो अब एक और कर, हरकत कर दी बीजेपी ने, सरसों का जीएम जो बीज है वो अलाउ कर दिया, और जीएम बीज सरसों का ऐसा है कि एक बार वो बो दिया दोबारा वो पैदा नहीं होगा, आपको वही बीज दोबारा लाना पड़ेगा जो नरमा के साथ इन्होंने किया था। आज नरमा के किसान बैठे हैं यहाँ, सारा इलाका अंदर पूछो आप किस प्रकार से घटिया बीज घटिया दवाई दे करके आज इनका हालत खराब करी गई है। अब सरसों का जीएम बीज आ गया तो इस देश की मैं समझता हूँ हालत और खराब होएगी, क्योंकि सरसों जो फसल है वो मारू इलाके की है जहाँ पानी कम होता है, और वहीं ट्रेडिशनल किसान से बड़ा इंजीनियर कोई नहीं है। किसान खुद इंजीनियर है खेती का, उसका परिवार इंजीनियर है, उसको बीज बनाना भी आता है, रखना भी आता है। लेकिन ये एक हमारा एक जो समझौता उसके तहत आज किसान पर थोपा जा रही है चीज़। हम किसान ये कहते हैं कि जैसे थे वैसे ही रहने दो, हम उसमें भी तरक्की कर लेंगे, लेकिन हमारे को केवल और केवल एमएसपी दे दो, यही डिमांड थी, यही युवाओं की डिमांड है कि आप हमें रोजगार दे दो, यही बच्चों की डिमांड है कि हमें अच्छे स्कूल पढ़ने को दे दो, यही बीमार की डिमांड है कि हमें बीमार से मुक्त करो, बीमारी की सेवा करो, यही तो डिमांड है। और इसके लिए भी लोग नहीं, लोगों की नहीं सुनी जा रही, तो यही एक मुद्दा अभी है यहाँ।
सर सवाल ये भी है, जब हम देखते हैं कि कोई राजनीतिक घरानों से जुड़ा व्यक्ति चुनाव लड़ता है और उनके सामने जब कोई आम कार्यकर्ता चुनाव लड़ता तो हम देखते हैं जो घराने से जुड़े हुए व्यक्ति हैं कि उनका दबदबा, उनका रुतबा अलग होता है। उदाहरण के तौर पर चाहे मैं दुष्यंत चौटाला साहब को भी ले लूँ, चाहे किसी भी जो है वो परिवारवाद या परिवार राजनीतिक परिवार से जुड़े व्यक्ति का मैं उदाहरण दे दूँ, तो इस तरह का जो सिनेरियो बनता है तो उसमें आप क्या चीज़ देखते हैं?
मैं उसमें उसमें एक देखो, एक तो प्राकृतिक चीज़ है, अगर उनके पुरखों ने बढ़िया काम करे हैं तो उसको नतीजा तो उनको मिलेगा, मिलता है, मिलता, मिलता भी है कि उन्होंने अगर उनके बुजुर्गों ने राजनीतिक रूप से रह करके जनता की सेवा की है, अगर परिवार का बच्चा भी उसी दिशा पर चलता दिखाई दे रहा है तो जनता साथ देती है।
अगर परिवार का बच्चा उस दिशा पे साथ नहीं चल रहा तो उसको निकाल भी देती है, ऐसी बात नहीं है, निकाल भी देते हैं।
हम्म। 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 लेकिन ये कि आम घरों के जो युवा आते हैं उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है राजनीति में पैर जमाना।
मैं तो कह रहा हूँ, मैं मैं तो कह रहा हूँ राजनीति का व्यवसायीकरण हो चुका है, मेटेरियलिज्म हावी हो रहा है, इसलिए आम आदमी नहीं, आम आदमी की हिम्मत नहीं पड़ती।
हम्म।
यही तो कारण है कि ज़्यादा अच्छे लोग अब राजनीति में नहीं रह गए।
हम्म। हम्म। लेकिन होना ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है, जिस दिन इस देश का मतदाता सही आदमी का चुनाव करके वोट डालेगा, उस दिन ये देश और आगे बढ़ेगा।
हम्म। हम्म। और सर सुनती मैं भी हूँ कि जब पूछा जाता है मेरे मेरी उम्र के जवानों से भी तो कि राजनीति आप जाना चाहेंगे, राजनीति करेंगे, तो पहला जवाब होता है कि नहीं, हम नहीं करेंगे। तो ना शब्द जो है वो हर आम, हर मिडिल क्लास परिवार के बच्चे के जहन में होता है, पहले जुबान पे यही आता है।
मैं तो ये कह रहा हूँ कि राजनीति को जो हमारे बुजुर्गों ने चलाया था, महात्मा गांधी ने, और जो कांग्रेस की स्थापना हुई थी वो इसलिए हुई थी कि इस देश को बचाया जाए, कोई संघर्ष किया जाए।
हम्म।
उसके बाद फिर लगातार जब राजनीति चली तो लोगों की सेवा करने के लिए थी, और वो कहीं न कहीं चीज़ धीरे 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 इस, दूर होती जा रही है, जो कि खतरनाक स्थिति है, नहीं होनी चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
राजनीति सेवा के लिए है, सेवा के लिए ही होनी चाहिए। हम तो आह्वान करते हैं युवाओं से कि जब तक आप अपना अधिकार पाने के लिए इस राजनीति में नहीं उतरोगे, इतने देश का भला कैसे होगा?
हम्म। हम्म। सर आपसे हम्म।
अगर हमारे में दुर्गुण है तो हमें निकाल फेंको, अच्छे आदमी ले आओ।
हम्म। हम्म। सर राजनीति से जुड़े बहुत सारे सवाल थे मेरे जहन में, लेकिन अभी लाइटिंग की कमी है तो बहुत ज़रूरी सवाल कर लेते हैं। एक सवाल जो कि बहुत ज़रूरी मुझे लग रहा है आपसे पूछना, अब हम जिस भी राज्य की राजनीति की बात करते हैं, जातियाँ वहाँ पर हावी होती हैं। हरियाणा की राजनीति में भी जो बड़ा तर्क है वो दिया जाता रहा है कि ये हरियाणा की राजनीति जो है वो जाटों की ज़्यादा रही है, या फिर ये कहें कि किसी जाट का राज जो है वो होना चाहिए, ऐसा माना गया है। दलित जो है वो सीएम नहीं बने हैं या भविष्य में बनेंगे भी नहीं, तो इस तरह के तर्क जो है अलग-अलग लोगों से दिए जाते हैं। अगर जातीय आकलन की बात करें तो आपका क्या अनुभव रहा, क्या सोचना रहा, क्या आकलन सर?
मैं कह रहा हूँ कि अस्सी के दशक से पहले ऐसी कोई बात नहीं थी।
नहीं थी ऐसी बात।
अस्सी के दलक अस्सी के दशक के बाद स्वार्थी लोगों के द्वारा ये डल डाली गई है, उसका नतीजा हम भुगत रहे हैं।
हम्म। हम्म। क्या पहले भी इस तरह से चुनाव होते थे, जाट वर्सेज नॉन जाट, ये जाति वो जाति?
नहीं, कभी नहीं हुए, कभी भी नहीं हुए, कभी भी नहीं हुए, कभी भी नहीं हुए, ऐसा चुनाव कभी हुआ ही नहीं।
हम्म। हम्म। धर्मों की भी नहीं हुई।
धर्मों का तो मतलब ही नहीं था।
हम्म।
धर्म के धर्म की राजनीति तो बीजेपी लेके आई है, तो पहले थी नहीं, सब एक थे, गुण दोष के ऊपर वोट करते थे, अब धर्म के ऊपर ले आई।
हम्म। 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 चौधरी दल सिंह के वक्त, चौधरी देवीलाल के वक्त तब भी नहीं थे।
नहीं नहीं, कुछ वहाँ जब तो कुछ था ही नहीं, जब तो जब तो अच्छे आदमी को ही वोट दे के जिताते थे और वो सेवा भी करते थे, लोगों का काम करते थे, मदद करते थे, योजनाएं बनाते थे ताकि उनको लाभ पहुंचे।
हम्म, तो मसले मुद्दे क्या? हम्म। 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 तो जातियों की राजनीति हम माने कि ये नब्बे के आसपास ही शुरू हुई।
हाँ, अस्सी के दशक के बाद धीरे धीरे शुरू हुई, नब्बे के आसपास और पकड़ी।
हम्म।
अब तो बीजेपी का राज में तो रफ्तार ही पकड़ गई और ये घातक है इस देश के लिए, खत्म होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।